हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel target CivilServices में। तो दोस्तों आज है 22 जून। 22 जून से जितने भी करंट अफेयर्स के क्वेश्चन बनेंगे सारे क्वेश्चन को इस वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले। तो सबसे पहले हम देख लेते जो कल क्वेश्चन आपसे पूछा था। तो आपसे क्वेश्चन पूछा गया था कि जो विश्व की सबसे ऊंची स्टेच्यू ऑफ यूनिटी है इसका डिजाइनर कौन है? तो इसका जो डिजाइनर है दोस्तों वो कौन है? राम वंजी सुतार। यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन टू। और यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि जो स्टेच्यू ऑफ यूनिटी है ये किसकी प्रतिमा है? तो ये प्रतिमा है दोस्तों सरदार वल्लभ भाई पटेल की। और इसकी जो हाइट है वो एक सौ बयासी मीटर है और नर्मदा नदी के तट पर स्थित है और केवड़िया में स्थित है, ये भी आपको याद रखना है। अब दोस्तों देख लेते हैं कल के क्वेश्चन का रिवीजन। तो पहला क्वेश्चन है कि भारत सरकार ने किसे विश्व व्यापार संगठन मतलब डब्ल्यू टी ओ में भारत के स्थायी मिशन में काउंसलर नियुक्त किया है? तो ये नियुक्त किया है दोस्तों आशीष चांदोरकर को। करेक्ट आंसर हो गया दोस्तों ऑप्शन वन। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो क्वेश्चन है कि एशियाई पैसिफिक उत्पादकता चैंपियन 2021 कौन बने हैं? तो ये बन गए हैं दोस्तों R S Sodhi. Correct answer क्या है यहाँ पे? Option four. नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 17 जून 2021 को जारी वैश्विक शांति सूचकांक 2021 में भारत कौन से स्थान पर रहा है? तो भारत इस इंडेक्स में रहा है दोस्तों 135वें स्थान पर। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन टू। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो 18 जून 2021 को किसे संयुक्त राष्ट्र के महासचिव के रूप में चुना गया है? तो ये चुना गया है दोस्तों एंटोनियो गुटेरस को। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन वन। और अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो किस राज्य की सरकार ने मेडिसिन्स फ्रॉम स्काई प्रोजेक्ट को लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया है दोस्तों तेलंगाना की राज्य सरकार ने। करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन टू। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो report it don't share it नामक पहल को किस कंपनी ने लॉन्च किया है? इसे लॉन्च किया है दोस्तों फेसबुक ने। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो कौन से देश विश्व का पहला लकड़ी से बना उपग्रह विसा वुड सेट लॉन्च करेगा? तो ये लॉन्च करने वाला है दोस्तों न्यूजीलैंड। तो करेक्ट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन वन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हसन रूहानी की जगह ईरान के जो नए राष्ट्रपति है वो कौन चुने गए हैं? तो ये चुने गए हैं दोस्तों सैयद इब्राहिम रईसी। तो करेक्ट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन टू। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो क्वेश्चन है दोस्तों कि निम्न में से किसे वैश्विक IT परामर्श और डिजिटल समाधान कंपनी ने Snowflake global innovation partner of the year 2021 का पुरस्कार जीता है? तो ये किसने जीता है दोस्तों? एल एंड टी इन्फोटेक ने। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन थर्ड। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि सेंट्रल सोलेनाइड नामक दुनिया का सबसे शक्तिशाली चुंबक किसने तैयार किया है? तो इस चुंबक को तैयार किया है दोस्तों जनरल एटॉमिक्स ने। करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन टू।
अब चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो हाल ही में America data intelligence firm Morning Consult के अनुसार ग्लोबल लीडर्स की जो रैंकिंग है, इसमें शीर्ष स्थान पर कौन रहा है? तो शीर्ष स्थान पर रहने वाले हैं दोस्तों नरेंद्र मोदी। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थर्ड। और रिवीजन का लास्ट क्वेश्चन है कि भारत के महान एथलीट मिल्खा सिंह का कोविड 19 के कारण निधन हो गया है और इनको किस प्रसिद्ध नाम से जाना जाता है? तो इन्हें जाना जाता है दोस्तों द फ्लाइंग सिख के नाम से। करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन टू। तो अब स्टार्ट करते हैं दोस्तों आज के करंट अफेयर्स। तो पहला क्वेश्चन है आपके लिए कि हाल ही में किसे अंतर्राष्ट्रीय अवार्ड लैंड फॉर लाइफ देने की घोषणा की गई है? ये किसे की गई दोस्तों? ये की है श्याम सुंदर जवानी को। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन टू। और ये है दोस्तों श्याम सुंदर, जिन्हें हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय अवार्ड लैंड फॉर लाइफ देने की घोषणा की गई है। तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि जो सत्रह जून को, मतलब सत्रह जून जो अभी कुछ दिन पहले ही मरुस्थलीकरण रोकथाम दिवस मनाया गया था, और इसकी जो शुरुआत है वो सत्रह जून उन्नीस सौ पंचानवे में की गई थी। और इसी मरुस्थली दिवस के उपलक्ष्य में हर दो वर्ष के बाद यह अवार्ड, मतलब अंतर्राष्ट्रीय अवार्ड लैंड फॉर लाइफ दिया जाता है। और ये किस लिए दिया जाता है? तो दोस्तों ये भूमि संरक्षण के लिए दिया जाता है, ये आपको याद रखना है। तो आपको याद रखना है कि जो अंतर्राष्ट्रीय अवार्ड लैंड फॉर लाइफ है ये किसे देने की घोषणा की है? तो श्याम सुंदर को। राइट आंसर क्या हो गया यहाँ पे? ऑप्शन टू। और दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि जो विश्व मरुस्थलीकरण रोकथाम दिवस है, इस वर्ष 2021 की जो थीम है वो क्या थी? तो रेस्टोरेशन लैंड रिकवरी इस वर्ष की थीम थी, ये आपको याद रखना है। अब चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो क्वेश्चन है दोस्तों कि स्मार्टफोन ब्रांड वन प्लस के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो ये बन गए हैं दोस्तों जसप्रीत बुमराह। यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन टू। और ये है दोस्तों जसप्रीत बुमराह। तो दोस्तों वैश्विक स्मार्टफोन ब्रांड वन प्लस ने भारत के स्टार अपनी वियरेबल्स घड़ी जैसे पहनने वाले उत्पाद कैटेगरी का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। तो ये किसे बनाया गया है दोस्तों? याद रखना है आपको जसप्रीत बुमराह को। और मैं आपको यहाँ पे बता दूं कि जो यूनिसेफ है इसके गुडविल एम्बेसडर कौन बने हैं? तो ये बने हैं दोस्तों डेविड बेकहम। ये भी। और बात करें दोस्तों ब्रांड टेक्नो की, तो इसके जो नए ब्रांड एम्बेसडर है ये किसे बनाया गया था? तो ये बनाया गया था दोस्तों आयुष्मान खुराना को। तो ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको याद रखना है। अब चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि 18 जून 2021 से भारतीय नौसेना और यूरोपीय संघ की नौसेना बल का पहला संयुक्त सैन्य अभ्यास इन ईयू नेव फॉर कहां पर शुरू हुआ है? तो इसकी जो शुरुआत है दोस्तों वो ही है अदनन की खाड़ी में। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? ऑप्शन फोर। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि जो भारतीय नौसेना और यूरोपीय संघ है इनके बीच का संयुक्त सैन्य अभ्यास इन ईयू नेव फॉर शुरू किया गया है। तो याद रखना है दोस्तों भारत की नौसेना भाग लेगी और भारतीय नौसेना में से जो आईएनएस त्रिकंड है ये भाग लेगा, ये भी आपको याद रखना है। तो दोस्तों हम देख लेते हैं अदनन की खाड़ी की जो लोकेशन है वो।
तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि जो लाल सागर है और अदनन की खाड़ी है, इसे कौन जोड़ता है? तो इसे जोड़ता है दोस्तों बाब उल मंदेव, ये आपको याद रखना है। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों जो आपको याद रखना है कि जो लाल सागर है और अदनन की खाड़ी है, इसे कौन जोड़ता है? तो बाब अल मंदेव इसे जोड़ता है। और साथ ही दोस्तों यहाँ पर हम कुछ इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज की बात कर लेते हैं। तो हाल ही में अप्रैल 2021 में भारत तथा किर्गिस्तान के बीच कौन सा युद्ध अभ्यास शुरू हुआ था? तो आपको यहाँ पे दोस्तों मैं बता दूं ये कौन सा युद्ध अभ्यास था? खंजर युद्ध अभ्यास, जो कि बिश्केक में हुआ था। और नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों कि मई 2021 में स्ट्रीट फास्ट डिफेंडर 21 युद्ध अभ्यास किस संगठन द्वारा आयोजित किया गया था? तो इसका जो आयोजन है वो नाटो मतलब नॉर्थ एटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा आयोजित किया गया था। बात करें यहाँ पे हम नाटो की, जिसका हेडक्वार्टर ब्रुसेल्स बेल्जियम में स्थित है। और नेक्स्ट पॉइंट है कि मार्च 2021 में वज्र प्रहार सैन्य अभ्यास का जो आयोजन है वो किन दो देशों के मध्य हुआ था? तो इसका आयोजन हुआ था दोस्तों भारत और अमेरिका के बीच। तो ये भी आपको याद रखना है। तो क्वेश्चन है कि विश्व शरणार्थी दिवस कब मनाया गया है? अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों, विश्व शरणार्थी दिवस कब मनाया गया है? तो ये मनाया गया था दोस्तों 20 जून को। यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन वन। तो यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बता दूं कि दुनिया में युद्ध या प्रकृति की विभीषिका मतलब एट्रोसिटीज ऑफ वार से लाखों लोगों को शरणार्थी बनने पर मजबूर होना पड़ता है और उनके लिए संयुक्त राष्ट्र हर साल 20 जून को विश्व शरणार्थी दिवस के रूप में मनाता है। और इस मौके पर दुनिया भर में उन शरणार्थियों के साहस को सम्मान दिया जाता है जिन्हें अपना घर छोड़ने के लिए मजबूर कर दिया गया है। तो यहाँ पे दोस्तों हम बात कर लेते हैं विश्व शरणार्थी दिवस 2021 की थीम की। तो ये क्या है दोस्तों? Together we heal learn and shine, ये इस वर्ष की थीम है। तो आपको याद रखना है दोस्तों कि जो विश्व शरणार्थी दिवस है ये 20 जून को मनाया जाता है। अब चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो क्वेश्चन है कि हाल ही में किस संस्था या मंत्रालय ने आम चुनाव 2019 एटलस जारी किया है? तो ये जारी किया दोस्तों चुनाव आयोग ने। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? ऑप्शन वन। तो यहाँ पे दोस्तों हम बात करें चुनाव आयोग की, मतलब मतलब इलेक्शन कमीशन की, तो जिसकी स्थापना 25 जनवरी 1950 को की गई थी, इसलिए प्रत्येक वर्ष 25 जनवरी को मतदाता दिवस के रूप में मनाया जाता है। और हम बात करें दोस्तों यहाँ पर कि जो पहले मुख्य चुनाव आयुक्त थे वो कौन थे? तो ये याद रखना है आपको सुकुमार सेन थे। याद रखना है क्या दोस्तों? सुकुमार सेन थे। और नेक्स्ट है दोस्तों कि जो वर्तमान में मुख्य चुनाव आयुक्त है वो कौन है? तो ये सुशील चंद्रा है, जो कि चौबीसवें मुख्य चुनाव आयुक्त है। और दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि जो मुख्य चुनाव आयुक्त होते हैं इनका कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो इनका जो कार्यकाल है छह वर्ष या पैंसठ वर्ष, जो भी पहले हो तब तक होता है। और दोस्तों यहाँ पर हम बात करें मुख्य चुनाव आयुक्त की, तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद 324 में इसका उल्लेख किया गया है। अब चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
अगला क्वेश्चन है कि प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मतलब इंटरनेशनल योगा डे कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है दोस्तों प्रत्येक वर्ष 21 जून को। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? ऑप्शन थर्ड। तो दोस्तों आपको मैं यहाँ पे बता दूं कि जो अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस है इसकी शुरुआत कब की गई थी? तो इसकी जो शुरुआत है वो 21 जून 2015 को की गई थी और सबसे पहले इसे 2015 में दिल्ली राजपथ पर आयोजित किया गया था। और दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि 2021 में सातवां योग दिवस के रूप में मनाया गया है। और साथ ही दोस्तों इस वर्ष एक ऐप मतलब नमस्ते योग ऐप को लॉन्च भी किया है। और यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो भारत में इस बार की थीम है मतलब जो योगा डे है इस वर्ष की जो थीम है वो क्या है? तो भारत के लिए है दोस्तों योगा फॉर वेलनेस। ये किसने बोला है दोस्तों? ये बोला है हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। अगर हम बात करें दोस्तों विश्व में जो थीम है वो क्या है? योगा फॉर वेल बीइंग, ये आपको याद रखना है। अब चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो क्वेश्चन है कि भारतीय मूल के महमूद जमाल को किस देश के सुप्रीम कोर्ट का जज नियुक्त किया गया है? तो इन्हें नियुक्त किया है दोस्तों कनाडा का। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? ऑप्शन वन। और ये है दोस्तों महमूद जमाल, जिन्हें हाल ही में कनाडा देश के सुप्रीम कोर्ट का जज नियुक्त किया गया है। तो दोस्तों आपको मैं यहाँ पे बता दूं कि कोर्ट में पहले अश्वेत कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो ने देश के व्यक्ति महमूद जमाल को जज नियुक्त किया है। और यहाँ पे दोस्तों हम बात कर लेते हैं कनाडा की, तो यह उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में स्थित है, जिसकी राजधानी ओटावा है। और कनाडा की जो करेंसी है वो क्या है? कैनेडियन डॉलर है। और साथ ही दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि जो क्षेत्रफल के हिसाब से अगर हम बात करें तो विश्व का जो सबसे बड़ा देश है वो कौन सा है? तो ये कनाडा है। और पहले स्थान पर है दोस्तों रूस, ये भी आपको याद रखना है। और विश्व में जो सबसे लंबी सीमा वाला देश है वो भी कनाडा है। तो ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं जो आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो अब चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है कि किस राज्य की सरकार ने ऑनलाइन लर्निंग पोर्टल ई पाठशाला और ई मूल्यांकन को लॉन्च किया है? तो ये किसने लॉन्च किया दोस्तों? उड़ीसा राज्य की सरकार ने। यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन थर्ड। तो दोस्तों कोरोना वायरस में सभी स्कूल बंद है और बच्चों की पढ़ाई जो खराब हो रही है, तो पढ़ाई खराब ना हो इसलिए उड़ीसा सरकार ने इस पोर्टल को लॉन्च किया है। और इस पोर्टल की मदद से बच्चे घर बैठे ही पढ़ पाएंगे और सुरक्षित रह पाएंगे। तो याद रखना है दोस्तों उड़ीसा राज्य की सरकार ने ऑनलाइन लर्निंग पोर्टल ई पाठशाला और ई मूल्यांकन को लॉन्च किया है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो क्वेश्चन है कि आरबीआई ने किसे हाल ही में संकटग्रस्त पंजाब और महाराष्ट्र सहकारी बैंक के अधिग्रहण की मंजूरी दे दी है?
तो ये किसने दी है दोस्तों? ये दी है सेंट्रल फाइनेंशियल सर्विसेज लिमिटेड ने, मतलब सी एफ एस एल ने। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? ऑप्शन वन। तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि जो आरबीआई है इन्होंने सेंट्रल फाइनेंशियल सर्विसेज लिमिटेड मतलब सी एफ एस एल में संकटग्रस्त पंजाब और महाराष्ट्र सहकारी बैंक के अधिग्रहण की मंजूरी दे दी है। तो यहाँ पे दोस्तों हम बात कर रहे हैं पीएमसी की। तो इसकी जो स्थापना है वो उन्नीस सौ चौरासी को की गई थी और इसका मुख्यालय मुंबई में स्थित है। पीएमसी बैंक की जो प्रशासक है वो ए के दीक्षित है। और साथ ही बात कर लेते हैं आरबीआई की, जिसकी स्थापना एक अप्रैल 1935 को की गई थी और इसका मुख्यालय भी मुंबई में स्थित है। गवर्नर है वर्तमान में दोस्तों शक्तिकांत दास और उप गवर्नर्स है वो कौन कौन से? तो M Rajeshwar Rao, Michael D Patra, Mahesh Kumar Jain तथा टी रविशंकर है। ये आपको याद रखना है। और लास्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में किस देश के क्रिकेटर केविन ओब्रायन ने वनडे से संन्यास लेने की घोषणा की है? तो ये किसने की है दोस्तों? आयरलैंड के प्लेयर ने। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? ऑप्शन फोर। और ये है दोस्तों केविन ओ ब्रायन, जिन्होंने हाल ही में वनडे से संन्यास लेने की घोषणा की है। तो यहाँ पे दोस्तों हम बात कर लेते हैं आयरलैंड की, जिसकी राजधानी डबलिन है। राष्ट्रपति माइकल डी हिगिंस है। और यहाँ पर हम बात करें आयरलैंड की संसद का, तो इसका जो नाम है वो क्या है दोस्तों? आर एच टास है और मुद्रा यूरो है। तो ये सारे पॉइंट आपको याद रखने हैं। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो क्या हो गया है? आयरलैंड। मतलब आयरलैंड देश के क्रिकेटर केविन ओ ब्रायन ने वनडे से संन्यास लेने की घोषणा की है। और आज का जो क्वेश्चन ऑफ द डे है आपके लिए कि नासा के नए अध्यक्ष कौन चुने गए हैं, तो इसका सही जवाब आपको देना है दोस्तों। और साथ ही आपको नासा से जितने भी रिलेटेड पॉइंट पता है उसका जवाब भी आपको कमेंट सेक्शन में देना है। तो दोस्तों यदि आपको हमारी मेहनत अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें, शेयर करें। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब भी जरूर करें। Thank you so much guys for watching this video.